वीडियो में कही गई सारी बाते एक किताब से हैं नेम घोस्ट हंटर गौरव तिवारी मैं यहां अपने मन से कुछ नहीं कह रहा और अगर आप चाहे तो उस किताब को डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से चेक आउट कर सकते हैं जिन्दगी और मौत का सिलसिला तो चलता रहता है तो मौत का मातम मनाने के बजाए जिन्दगी का जश्न मनाना चाहिए अब तक तो शायद आप सबको पता होगा कि God of Sir इंडिया Paranormal Society यानि IPS के founder और CEO थे लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सबसे पहले वो पाइलेट बनना चाहते थे जी हाँ पढ़ाई के लिए वो अपने दोस्तों के साथ स्वारीडा में रहते थे और उन्हें Paranormal में कोई खास रुची थी भी नहीं लेकिन फिर एक रात कुछ ऐसा होता है जिससे सब बदल गया उस रात God of की दोस्त बाहर पाटी करने गये थे और वो अकेले अपने कमरे में सो रहे थे रात के ठीक तीन बज कर पांच मिनट पर उन्हें अपने कानों में किसी के पुकारने की आवाज सुनाई देती है गौराव कुछ दिर बाद फिर से वही आवाज आती है और उसे सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे कोई दर्द में उन्हें पुकार रहा हो नदेरे कमरे में गौराव को जब ये आवाज दो बार सुनाई दी तो उन्होंने हर बढ़ा कर अपने दोस्तों को फोन करना चाहा कोई तो ड्रॉइंग रूम में लगातार चल रहा था और एक औरत की आवाज उन्हें पुकार रही थी सभी घबरा गए लेकिन आवाज तेज होती गई गौरव उनके दोस्त समझ गए कि इस घर में कोई तो गरबर जरूर है लेकिन इतने शौर्ट नोटिस पे उन्हें कोई नया अपार्टमेंट नहीं मिल सकता था इसलिए उन्हें कुछ दिन साथ रहने का प्लान बनाया ताकि अगर कोई एंटिटी है भी तो वो उन्हें परिशान ना कर पाए तो इस सब के कुछ दिन बाद एक और घटना हुई उस दिन अपार्टमेंट के नीचे खड़े होकर 23 साल की छोटी सी उमर में गौरव ने जो डर्व हैसूस किया उसी डर्व ने उन्हें पैरानॉर्मल की पढ़ाई गहराई से करने के लिए प्रेरेत भी किया तो अब जबकि आपको गौरव सर के backstory का एक brief मिल गया है चलिए हम उनके कुछ और cases पर बाते करते हैं लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कहानी के बादे में बताता हूँ जिसे मैंने कुकू FM पे सुना तो क्या उसे वो सिक्का मिलेगा और अगर मिल जाएगा तो क्या वो भी बाकियों की तरह मारा जाएगा यही सब जानने के लिए आप कुकू FM पे The Haunted Valley Story को सुन सकते हैं देखो कूकू FM पे ऐसे 10,000 से भी जादा आडियो बुक्स अवेलेबल हैं जिसे आप सिर्फ 399 रुपे यहली देकर सुन सकते हैं और अगर आप फिजिकल बुक्स से कंपेर करें तो यह काफी सस्ता है अब यहां मैं इसको और सस्ता करूंगा जियां कूकू FM से बात करके आपके लिए एक स्पेशल ओफ लेका आया हूँ जिसके बाड़ मैं वीडियो के एंड में जानेंगे फिलहाल हम गौडव सर के कुछ केसे इस पे बाते करते हैं अराडेल मेंटल हॉस्पिटल या अराडेल लुनेटिक असाइलम ये मिलबॉन से करीब दो गंटी की दूरी पर बसेश शहर अराराथ का जानामाना अस्पताल है ये जगा को अठाड़ो सो साथ के दसक में बनवाये गया था और कहा जाता है कि यहां mentally challenged या traumatized लोगों की देख रेक और उनका इलाज किया जाता है अब ये तो रही कहने की बात लेकिन अरारत के लोगों की माने तो ये जगा कोई अस्पताल नहीं बलकि एक तरह का जेल था जहां ऐसे लोगों को भेजा जाता था जिनसे उनके परिवार वाले अपना पिंड छुराना चाहते हो अब ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि मेभी कोई इंसान बहुत बिमार है जिसका कोई इलाज नहीं तो भाई उसे वहां रख दो या फिर कोई mentally challenger उसे family में नहीं रखना है तो उसे वहां डाल दो या फिर कोई ऐसा इंसान जिसे धीरे धीरे इस दुनिया की तस्वीर से मिटाने का ख्याल किसी के मन में आता है तो वो उन्हें इसी जगा पर भेज दिया जाता है अब ये एस्पताल ऐसी जगा थी जहां अगर कोई mentally unstable नहीं भी है तो उसके साथ ऐसा सा लूख किया जाता था कि वो सच में mentally unstable हो जाए इस अस्पताल में मरीजों की स्थिति बहुत खड़ाब कर दी जाती थी लोगों को बिना खिड़की और ventilators वाले छोटे छोटे कमरों में कैद कर दिया जाता था और research के नाम पे इन patients की चीखों को उनके नकारात्मत भावनाओं को record किया जाता था यहां तक कि कई लोग Aradale Asylum को एक torture cell मानते थे शायद इनी कारणों से 1998 में इस अस्पताल को बंद करवा दिया गया और तब से Aradale को Australia का most haunted buildings में गिना जाता है इस अस्पताल का एक हिस्सा medical college के campus में तबदील कर दिया गया है जहां आते जाते students के साथ कुछ अजीब घटनाए होती रहती है तो 2013 में during August God of Haunting Australia की टीम के साथ Aradale Asylum investigate करने आये थे अब जब ये asylum चालू हुआ करता था तब Aradale के ground floor पर suicidal patients को रखा जाता था कहा जाता था कि यहां 13,000 से भी ज़्यादा मौते हुई थी तो टीम ने सबसे पहले इसी जग़े को investigate करने का फैसला किया और यहां दाखिल होते ही God of सर ने काफी नकरात्मक शक्ती को महसूस किया EMF meetup भी spike करने लग गया था और उन्हें किसी के तेज कदमों की आवाज सुनाई दी तब ही अपने ठीक सामने उन्होंने एक महिला को hospital room में दाखिल होते वे देखा यह महिला शायद nurse केरी थी जो की 1865 के दौरान इस asylum में काम किया करती थी local students का कहना था कि उन्होंने कई बार nurse केरी के जूतों की आवाज को देर रात campus के बाहर सुना है God of nurse केरी के पीछे पीछे चलने लगे और इस कमरे से बाहर निकल गए उन्होंने साथ ही में EVP भी आउन कर दिया था ताकि एकर कोई भी आवाज होती है तो वो record हो जाए कुछ दूर तक nurse का पीछा करने के बाद गौरब ने धीरे से उन्हें आवाज दिया अब तक गौरब भी realize कर चुगे थे कि वो किसी दूसरे कमरे में आ गए है और उनकी टीम पीछे रहे गई थी कि nurse केरी अचानक गायव हो जाती है और उन्हें एक आदमी के चिलनाने की आवाज सुनाई देती है जो कि कह रहा था कि निकल जाओ मेरे कमरे से गौरब सर अपनी flashlight on करते हैं कि तभी एक तेज हवा का जोगा आता है और दरवाजा बंध होने लगता है वो हर बड़ा कर वहां से बाहर निकल जाते हैं और बाद हमें पता करने पे उन्हें मालूम चलता है कि ये कमरा किसी Gary Webb नाम के patient का था Gary ने अपने आपको करीब 70 बार चाकू से चोट पहुँचाया था और इस कमरे में उसे सक्त निगरानी में रखा जाता था इन फाक्ट उसे visitors बिलकुल पसंद नहीं थे इस incident के बाद गौरव कहते हैं कि ये जगह काफे disturbed है और हमें बाहर जाना चाहिए जब गौरव ने team के साथ camera footage शेय किया तब एक तस्वीर में उन्हें सफेद dress में एक औरत दिखाई दी जिसने अपने सर को हलका टेरा किया हुआ था मानव वो पोज दे रही हो इस तस्वीर को देखते ही रॉब कहते हैं कि ये तो nurse के रही है पूरे investigation के बाद team ने ये conclude कि कि Aradale Mental Hospital वाकई Australia के सबसे डरावने जगहों में से एक है और यहां की आत्माएं बाहरी लोग से कोई contact पसंद नहीं करती Francis Clooney की मौत अडिलेड आर्केट में 21 जून 1887 को हुई थी preliminary investigation में भले ही मौत की वज़े accident बताई गई हो मगर लोगों की माने तो Clooney एक साजिस के सिकार हुए थे 21 जून के ठीक दो दिन पहले उन्होंने दो लड़कों को काम से निकाला था और लोगों का मानना है कि उन्हीं लड़कों ने Clooney को engine room में धकेल दिया ताकि वो machine के accident में मारे जाएं Francis Clooney के अलावा ICR में कई accidents और घटनाएं हुई थी For example, 1904 में यहाँ Florence Horton नाम की औरत को उसके पती ने जान से मार दिया था और इतना ही नहीं, Sydney नाम के एक तीन साल के बच्चे को उसकी माने गैस से पोईजन करके मार डाला था अपने बच्चे की मौत के बाद Sydney की माने यहीं उपर की living quarters में खुद को भी मार डाला था अब दोस्तों जहाँ पर arcade का engine room हुआ करता था, वहाँ अब एक laundromat खोल दिया गया है Manhattan Dry Cleaners नाम की इस laundromat का मालिक का कहना है कि एक राज जब वो अपना काम खत्म करके store lock कर रहा था तो उसे एक 50-60 साल का बुढ़ा आदमी कोने में ख़ड़ा दिखाई दिया उनने ने बताया कि उसे मालूम है कि ये क्लूनी की ही आत्मा थी जब वो इस आत्मा के पास पहुँचा तब अचानक ही क्लूनी गायब हो गया और उसे किसी के जोर जोर से हसने की आवाज सुनाई दी इस जगह पे कई बार आजीबो गरीब घटनाएं होती रहती थी कभी आस पास का टेंपरिचर बहुत गिर जाता था तो कभी चीजे गायब हो जाती थी एक बार जब इलक्ट्रिशियन मॉल में कुछ काम कर रहा था तो उसे अपने ठीक पीछे किसी के कदमों की आवाज सुनाई दी जब वो पीछे मुरा तो अच्छानक आस पास थंड बढ़ने लगी और कुछ दिर बाद सब नॉर्मल हो गया एक औरत ने बताये कि वो अपने बच्चे के साथ यहां आईस क्रिम खा रही थी जब अचानक बच्चा एकदम सीरियस हो गया और कहने लगा तुमने मुझे क्यूं मारा मुझे बहुत दर्द महसूस हुआ था अपने बेटे के मुझे से ये बाते सुनकर वो औरत बिलकुल घबडा गई लेकिन अगले ही पलून का बेटा शान्त हो गया और उसे पिछली कुछ मिंटो की कोई बात याद नहीं थी तो 2013 में God of और Haunting Australia की टीम को Arcade Investigate करने के लिए बुलाया गया था इस बाद टीम में God of के साथ Ian Lomain थे जो की UK के Psychic Exhausters थे उसके लावा Ray Jordan थे जो की Paranormal Investigator थे then Alan Tiller who was also a Paranormal Researcher Rob Demarest who was a leading investigator from USA and finally Raylene Cable जो की Medium थे Arcade Sharm को 7 बजे Customers के लिए बंद कर दिया जाता था और बंद होने के बाद Haunting Australia के टीम यहां पहुँची टीम ने अपनी activities प्लान कर ली थी और God of ने basement एरिया को पहले investigate करने का decide किया उन्होंने EMF meter और camera on कर दिया थाकि जादा से जादा footage record करी जा सके अब जैसे ही God of Clooney को पुकारने लगे वहां मौझूद camera और electronic devices की battery dead होनी चालू हो गई उन्होंने नई batteries लगाई लेकिन फिर से battery drain हो गई ऐसा लग रहा था मानो हर सवाल के साथ उनकी battery खत्म होती जा रही थी तब ही अचानक से उन्हें वहां कुछ अजीब आवाजे सुनाई देती है God of foreign EMF meter में लगी LED lights की मदद से Clooney की आत्मा से interact करने लगते हैं Investigation के बाद टीम एक कमरे में कटा हुई ताकि evidence वगड़ा analyze किया जा सके God of ने बता है कि उन्होंने bridal shop के पास एक छोटे बच्चे की आत्मा को महसूस किया है कैमरा में चेक करने भी पाया गया कि वहीं कोने में एक सफेद आकरिती के रूप में एक लड़का करा था जो किसी से बेहत ड़़ा हुआ था ये बच्चा शायद सिदिनी था जो की मरने के बाद भी अपनी मा की आत्मा से डर रहा था वो इस वक्त किसी से छुपने की कोशिस कर रहा था और इस investigation से टीम को पना चला कि यहां की आत्माएं भले अपने आपको दिखाना नहीं चाहती लेकिन सही medium होने पे वो interact करके लोगों को अपनी बात बताना चाहते हैं Moreover, यहां आत्माएं हैं God of Zer के पिछली वीडियो में मैंने उनके कुलधारा वाली investigation पे चर्चा किया था और उसके ठीक बाद उनकी टीम ने खाबा फोर्ट को भी investigate किया कुलधारा की तरह ही खाबा भी पालीवाल ब्रामीन का घर हुआ करता था लेकिन फिर उसी रहस्यमाई तरीके से mid 1800 की एक रात खाबा के सारे लोग गाइब हो गये अब गाइब होने के कारण को हमने अपनी पिछली वीडियो में डिसकर्स कर रखा है for now मैं आपको बता दू कि जब God of Sir अपनी टीम के साथ खिले के पास पहुँचे तो वहां के गाउवाले उनका रास्ता रोक कर खड़े हो गए गाउवालों का कहना था कि यहां कोई भूत प्रेत नहीं है तो प्लीज हमारे गाउव को बदनाम मत करो स्थिती देखकर सबने टैकिया कि लोकल पुलिस वगड़े की मदद लेकर वो कल यहां दोबारा आएंगे और तब तक पासी के एक होटल में आराम लेंगे होटल में राज और गौरवसर से मिलने एक आदमी आया जिसने अपना नाम निशांत भधोरिया बताया निशांत का कहना था कि वो जानते हैं कि गौरवसर पैरनॉमल इंविस्टिकेटर होने के साथ साथ एक पहुंचे हुए पास्ट लाइफ रिग्रेशनिस्ट है और इसे लिए वो अपने बेटे के लिए गौरवसर की मदद चाहते हैं अब जिन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशनिस्ट नहीं पता उन्हें बता दूं कि पेलार एक ऐसी तकनीक होती है जिसमें हेपनोंसिस वजेड़ा का इस्तमाल करके एक इंसान की सबकॉंशेस ट्रॉमा का इलाज किया जाता है ऐसे ही कई सेशन्स में लोग अपने पिछले जनम की बात करने लग जाते हैं और इस पिछले जनम वाले पूरे केस में मैंने अल्रेड़ी एक वीडियो बना रखा है एनिवेस भदोरिया कहते हैं क कि उनका बेटा तरुन जोकी अभी केबल आठ साल का है वो बहुत ही जादा गंभीर है पचपन से ही उसे सोते हुए कोई भयानक सपने आते हैं लेकिन वो कभी बता ही नहीं पाता कि उसने सपने में क्या देखा है लेकिन उठने के बाद उसकी शिकायत रहती है कि उसे सपने आते हैं यह सब सुनकर गौडव सर तरुन पर हिपनोसिस का इस्तमाल करके उसे सुला देते हैं और जब तरुन की आखे खुलती है तो वो अपने आपको एकदम ही दूसरी दुनिया में पाता है जी हां वो अजीब तरह का ढीला पोशाक पहने हुए था और उसके पै एक उंट भी था नाव रियालिटी में तो तरुन कमरे में ही सो रहा था लेकिन जो भी वो देख रहा था वो बाते तरुन बूलने लग जाता है गौडव सर के पूछने पे तरुन अपना नाम बदरी बताता है और वो लोकल मारवारी भासा में बात कर रहा था जो कि उसके पूरे परिवार में किसी को नहीं आता था तरुन बताता है कि उसका भी एक परिवार था उसकी बीवी थी, बच्चे थे और समाज में बहुत इज़त थी शुरुआत में जिंदगी ठीक थी लेकिन समय के बाद जिंदगी में मुश्किले आने लगी, जिसका उन्हें सामना करना पड़ा लोगों ने उसे धोखा दिया और सब उसे छोड़ के चले गए उसके गाउं में अकाल पड़ गया, और भुक मरी की वज़े से लोग मरने लगे बैसे में उसकी बेटी भी मारी गई और ऐसे में उसे गाउं छोड़ना पड़ा उसकी खुद की जान भी इसी वज़े से गई ये बाते सुनकर गॉड ओफ शौर थे कि तरुन जरूर से अपने पिछले जनम की बाते बोल रहा है और उस जनम में वो बदरी हुआ करता था ऐसे में वो तरुन से पूछने लगते हैं कि वो किस जगह पे है और तभी अचानक ही गॉड ओफ खुद को खाबा फोर्ट के पास पाते हैं जी हाँ, नाव दिस वस इंपॉसिबल क्योंकि वो तो होटेल रूम में थे और तभी उन्हें अपने पीछे से बदरी की आवाज आती है जो कहता है कि हम यही रहते थे बाप जी इस पॉइंट पर गॉड ओफ समच चुके थे कि सम्हाँ वो भी तरुन के consciousness का हिस्सा बन चुके थे गॉड ओफ सर ने गॉड किया कि आज पास का महौल कुल धारा से काफी मिलता था फर्क बस इस किले का था जो एक पहारी पर बना था इस काल में खाबा काफी सम्रिद दिखाई दे रहा था और आज पास एक से एक घर सुन्दर नकाशियां गड़ी हुई मुर्तिया और कई आलिशान किले बसे हुए थे तब यह अचानक से बारिश हो ही लगती है लेकिन गॉडव अपनी जगह से हिल भी नहीं पाए मानो कोई अद्रश दिखती उन्हें उसी कीले पर खड़ा रखना चाहती थी ऐसा शायद इसलिए क्योंकि यहां से सारा गाउं साफ साफ दिख रहा था फिर बद्री कहने लगता है कि पहले ऐसे ही यहां बारिश होती थी यह गाउं काफे सम्रिद्ध था लेकिन धीरे धीरे बारिश बंध हो गई यहां के कुए सूखने लगे और पानी की दिक्कत आने लगी इसके अलावा यहां का दिवान सलीम सिंग इन्हें बहुत प्रतारित करने लग गया था उसकी नजर सरपंच की बेटी पे थी और ऐसे में गाउं वाले मिलकर उसका सामना किये आइमिन उसके सैनिकों का सामना किये 1845 तक यहां सिर्फ 70 लोग ही बचे थे क्योंकि बाकी लोगों ने गाउं को छोड़ दिया था और शायद यही वज़ा है कि आज भी वो जगह इतना रहसे महीं है जहां कोई ने रहता तो यह सब के बाद अचाना गौड़ अफसर तरुन होश में आते हैं और इन्हें अब काफी कुछ पता चल गया था तरुन भी फाइनली शान्त हो गया था क्योंकि उसे पता चल गया था कि वो इतना विचले था हमेशा क्यों था और गौड़ अफसर समझ गये थे कि खाबा से एक बहुत ही दर्दना के दियास जुरा हुआ है तो आगे जब वो अपनी इन्विस्टिकेशन इस जगह पर करने जाते हैं तो वो गाउवालों को आस्वाशन देते हैं कि वो किसी तरह का अंदविश्वास फ्याल आने नहीं आए हैं बलकि लोगों तक इस जगह के दर्द को पहुँचाने आए हैं अब गौरव सर की unfortunate मृत्यू के बारे में तो हम सब को पता हैं और यहां मैं आपको बता दू कि उनके टेम ने उनसे कई बार कॉन्टाक भी करा है क्योंकि I feel कि that is personal यहां मैं बस उनके काम पे ही बात करने आया था और पिछले तीन वीडियो में मैंने ऐसा ही कुछ किया है जहां मैंने उनके काफी सारे cases को cover किया मेरे तरफ से यह गौरव सर पे final वीडियो है although मैं एक topic पे वीडियो बना सकता हूँ which is कैसे लोगों ने गौरव सर से contact करने की कोशिस करी है उनके मौत के बात तो उस वीडियो में मैं तभी काम करूँगा जब इस वीडियो पे at least 75 के likes आने चाहिए I know आज तक का सबसे बड़ा target है बट I know आप लोग कर दोगे और तभी मैं काम शुरू करूँगा और हाँ यहां मैं आपको फिर जब बता दू कि मैं कुछ भी अपने मन से बना कर नहीं बोल रहा सब किताब में लिखा हुआ है अब इनको मानना या ना मानना ये आपके उपर है मेरा अपना कुछ personal opinion है जो कि एन मैं शेयर नहीं करूँगा तो बस आज की वीडियो में इतना ही अब जो लोग end तक बने हैं उन्हें मैं कुकू FM के special offer के बारे में बताता हूँ तो बेसिकलिए अगर आप yearly subscription लेते वक्त मेरा code हUNTT50 का इस्तमाल करते हैं तो आपको 399 की जगह सिर्फ 199 पे करना होगा जो की बहुत ही amazing value है तो देड़ मत करो लिंक description और पिन comment में है जाओ वहाँ जल्दी से कुकू FM को download कर लो और yearly subscription ले लेना happy listening नव वीडियो पसंद आए उसे like और share करना मत भूलिएगा और हाँ जाने से पहले हमारे चानल haunting tube को subscribe करके bell icon को जरूर दबा दे क्योंकि हम अपने चानल पैसे वीडियो लाते रहते हैं peace